हेलो एवरीवन, आज मैं बनाने जा रही हूँ मेरी रसोई में गुजिया की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। वो भी काफ़ी टेस्टी, काफ़ी लजीज गुजिया हम यहाँ पे बना के रेडी करेंगे। एक दिन एकदम जो बाहर से हम जो गुजिया लाते हैं सेम वही गुजियों का टेस्ट आने वाला है। एकदम उसी की तरह हम गुजिया बना के रेडी करेंगे। थोड़ा सा टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा, लेकिन गुजिया उसी तरह से बन के रेडी होएगी। जो होटल से हम बाहर से लाते हैं वैसे की वैसी गुजिया यहाँ पे बना के हम तैयार करेंगे। तो चलिए बना लेते हैं गुजिया। गुजिया बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए तो चलिए बना लेते तो यहाँ पे मैंने लिए सौ ग्राम मैदा, ये एक बोल ले सकते हैं आप। और मैंने यहाँ पे इसके अंदर चुटकी भर नमक ऐड कर दिया है। आप नमक डाल के ज़रूर ट्राई कीजिए, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होती है। इसी के साथ में अब मैं इसके अंदर डाल दूँगी मेल्टेड घी। तो यहाँ पे एक समथिंग चार से पाँच चम्मच ये घी की है, तो मैं इसको डाल दूँगी इसके अंदर और इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसको हम जब तक मिक्स करेंगे जब तक कि इसका अच्छा सा एक मॉइस्चर सा इसके अंदर दिखने ना लग जाए, जब तक कि आटे में एक लड्डू सा बनने ना लग जाए, इतना मोन दे के हम इसको इस तरह से बना के देख लेंगे। ये देखिए एकदम परफेक्ट मोन लग के इसमें रेडी हो गया हमारा आटा। तो अब हम इसको गूंथ लेंगे। तो इसमें हल्का हल्का सा पानी डाल के हम एक बहुत स्ट्रिक्ट डो तैयार करेंगे। तो इस तरह से मैं इसको चला के देख लेती हूँ, हल्का हल्का सा पानी डाल के और इस आटे को हम गूंथ के रख लेंगे। इस तरह से काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और काफ़ी टाइट डो बन के यहाँ पे रेडी हुआ है। ये देखिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे से डो बन के रेडी हो गया। तो चलिए डो को हम ढक के रख देते हैं पंद्रह से बीस मिनट के लिए। तब तक हम गुजिया की स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है खोया। खोया मैंने सौ ग्राम लिया है और इसको अच्छे से मैंने तोड़ लिया है हाथ से। आप चाहे तो किसी भी तरह से आप तोड़ ले, तोड़ सकते हैं और थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। इसी के साथ मैंने यहाँ पे पचास ग्राम नारियल का बुरादा लिया है। कम ज़्यादा होगा तो हम इसमें और ऐड कर लेंगे। इसी के साथ मैं इसमें मुट्ठी भर किशमिश ऐड कर दूँगी और मुट्ठी भर ही मैं इसमें पिस्ता ऐड कर दूँगी। मुट्ठी इसमें काजू के टुकड़े करके मैंने रख लिए हैं, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। आप बादाम, ड्राई फ्रूट आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कुछ भी डाल सकते हैं। इसी के साथ एक चम्मच मैंने इलायची पाउडर डाला है, इससे खुशबू काफ़ी लाजवाब आएगी। इसी के साथ मैंने यहाँ पे इसके अंदर बूरा चीनी ऐड कर दी है। बूरा चीनी मैंने यहाँ पे पचास ग्राम ली है। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जब तक हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक कि इसमें अच्छा सा मॉइस्चर ना आ जाए पूरे मसाले में, पूरी स्टफिंग में। तो इस तरह से हम अच्छे से इसको मिला लेंगे। आप हाथ से अच्छे से मिला लीजिएगा। यदि आपकी स्टफिंग इस तरह से मॉइस्चर नहीं छोड़ रही तो आप हल्का सा दूध डाल के भी इसको मिला सकते हैं। तो ये देखिए अच्छा सा मॉइस्चर इसमें बन गया है। तो चलिए इसको साइड में रखते हैं और अब हम उस आटे को देख लेते हैं। देखिए आटा पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है, एकदम सॉफ्ट आटा बन के रेडी हो गया है। और इसको हम अच्छे से थोड़ी दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से मिला लेंगे। इस तरह से ये देखिए इस तरह से करने से आटा और ज़्यादा अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए आटा हमारा अच्छे से बन के रेडी हो गया। आप देख पा रहे हो कितना स्टिकी आटा है। तो अब मैं इसको इस तरह से लेके इसकी छोटी छोटी सी लोई बना लूँगी। ये देखिए मैं इसको तोड़ लूँगी छोटे छोटे हिस्से में। इससे हम इतनी छोटी छोटी सी हमारी गुजिया बना के रेडी करेंगे। गुजिया के साइज़ के हिसाब से आप कम या ज़्यादा लोई तोड़ सकते हैं। तो चलिए सारी लोई तोड़ तोड़ लिए मैंने। तो अब मैं इसका बना लूँगी छोटे छोटे से गोले। तो ये देखिए मैंने गोले अच्छे से बना लिए हैं। अब मैं इसको बेल के पूड़ी की तरह हम इसको बेल लेंगे, ज़्यादा नहीं बेलेंगे। इस तरह से ये देखिए पूड़ी की तरह हमने बेल लिया है इसको। साइज़ आप अपने हिसाब से छोटी या बड़ी कर सकते हैं गुजिया की। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से बेल लिया है। अब मैं इसके अंदर स्टफिंग भर दूँगी उसी मसाले की जो हमने बना के रखा है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे से इसको चिपका लेंगे। अब मेन पॉइंट यही है, इसको काफ़ी अच्छे से चिपकाना होता है। आप चाहे आपसे ऐसे नहीं चिपक रहा है तो आप हल्का सा पानी लगा के भी इसको चिपका सकते हैं। तो इस तरह से ये देख लीजिए, इस तरह से हम चिपका के बनाएंगे बिल्कुल अच्छी तरीके से। तो ये काफ़ी टेस्टी, काफ़ी लाजवाब गुजिया बन के रेडी होएगी। और इस तरह से हम इसको मोड़ लेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे सांचे का भी यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास सांचा नहीं है, मैं इसको हाथ से मोड़ के इस तरह से बना लूँगी। ये देखिए कितने अच्छे सांचे में तो हर कोई बनाता है, आप हाथ से ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए कितनी प्यारी गुजिया बन के यहाँ पे रेडी हो गई। इसी तरह से हम एक में गुजिया और बना के दिखा दे रही हूँ और इसके बाद हम सारी गुजिया इसी तरह से बना लेंगे। तो ये देखिए एक बार और मैं बना के दिखा दे रही हूँ आपको गुजिया। आप चाहे तो इसको सांचे में डाल के वैसे भी बना सकते हैं, लेकिन सांचे वाली गुजिया बाहर जैसी नहीं लगती। इस तरह से अपन बनाएंगे वो बाहर वाली जैसी ही गुजिया लगेगी। तो मैं फिर से इसमें दो चम्मच स्टफिंग डाल दूँगी और फिर से मैं इसको अच्छे से पैक कर लूँगी। ये देखिए इस तरह से बहुत आसान सी है Recipe, लेकिन ये बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। तो ये देखिए काफ़ी बिल्कुल भी कहीं से भी नहीं गिर रहा है। तो मैं इसको और चिपका दे रही हूँ इस तरह से और फिर से हम इसको इस तरह से मोड़ लेंगे। ये देखिए कितने अच्छे से मैं इसको मोड़ रही हूँ। इसी तरह से मोड़ के हम ये सारी गुजिया बना के हमारी रेडी कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छी गुजिया बन के यहाँ पे तैयार हो गई है। तो चलिए बना लेते हैं सारी गुजिया और मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो ये देखिए इस तरह से बना के मिलते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे सारी गुजिया बना ली है इसी तरह से और ये इतना सारी स्टफिंग यहाँ पे रह गई है तो इसको हम कोई और यूज़ में ज़रूर ले लेंगे। तो चलिए अब हम इसको फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पे मैंने यहाँ कढ़ाई पे पहले से ही ऑयल डाल के मैंने इसको गर्म करने के लिए रख दिया है। ये ऑयल हमारा हल्का सा गर्म हुआ है, थोड़ा और गर्म हो जाए जब तक हम चाशनी बना के रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई गैस पे चढ़ा दी है और इसके अंदर मैंने एक कटोरी चीनी डाल दी है। इसी चीनी की कटोरी से हम दो कटोरी पानी ऐड कर देंगे। जितनी हम चीनी लेंगे उससे दुगना हम पानी डाल देंगे इसके अंदर और इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे और इसको हम 10 से 15 मिनट स्लो गैस पे रख देंगे ताकि चाशनी हमारी अच्छे से तैयार हो जाए। कोई एक तार दो तार की चाशनी हमें नहीं बनानी है, एक सॉफ्ट सी चिपचिपी सी चाशनी हमें बना के रेडी कर लेनी है। तो चलिए चाशनी बन के हमारी रेडी हो रही है। हम 10 से 15 मिनट में चाशनी तैयार हो जाएगी। जब तक हम हमारी गुजिया फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ऑयल में थोड़ा सा आटा डाल के देखा है तो आटा ऊपर आ रहा है। तो चलिए अब हम इसमें गुजिया डालना शुरू कर देते हैं। तो मैं एक एक करके सारी गुजिया इसमें ऐड कर दूंगी। गैस की फ्लेम को मैं बिल्कुल स्लो ही रखूँगी। स्लो ही गैस पे हमें इसको पकानी है। कम से भी कम 10 से 12 मिनट ले लेगी पकने के लिए, अच्छे से फ्राई होने के लिए। जब तक कि इस पर अच्छा सा कलर ना आ जाएगा जब तक हम इसको फ्राई करेंगे बीच में चला चला के देखते हुए। तो ये देखिए हमारी गुजिया अच्छे से फ्राई हो रही है। ये ऊपर आना शुरू हो गई है गुजिया।
लो, गुजिया हमारी फ्राई होना शुरू हो गई है तो फ्राई होएगी, ये दस से बारह मिनट लगेगी गुजिया फ्राई होने के लिए। बिल्कुल टाइम लगेगा थोड़ा सा, लेकिन ये बनेगी जब काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन के रेडी होएगी और एकदम काफ़ी अच्छी सी स्माइल आ जाएगी फेस पे कि इतनी टेस्टी गुजिया हमने खुद से बनाई है। ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है, बिल्कुल मार्केट जैसी गुजिया बन के रेडी होती है। इसका मेन पॉइंट होती है, होता है जब हम आटा लगाते हैं तो आटे को हम गुनगुने पानी से लगाएँगे तो ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट बन के रेडी होएगी। आटा जितना स्ट्रिक होएगा इसका उतने ही अच्छी गुजिया बन के तैयार होएगी। ये देखिए बिल्कुल फटी नहीं है कहीं से, एकदम टेस्टी गुजिया यहाँ पे बन के रेडी हो जाएगी देखते ही देखते। तो ये देखिए हल्का सा इसमें कलर आना शुरू हो गया। आपको कलर ज़्यादा डार्क नहीं करना है तो आप थोड़ा सा हल्का कलर भी इसमें रख सकते हैं ताकि ये चाशनी में जाएगी तो ये अपना कलर खुद से ही छोड़ देगी। तो ये देखिए कितनी चाशनी वाली ऐसी गुजिया हम बना के रेडी करेंगे। तो ये देखिए गुजिया अच्छे से ऑलमोस्ट बन के रेडी हो गई है, अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो मैं इनको अब निकाल लूँगी। इस तरह से जर की सहायता से हम अब इसको निकाल लेंगे। देखिए कितना अच्छा कलर आया है गुजिया पे। ये देखिए कितनी शानदार बन के यहाँ पे रेडी हो गई। आप चाहे तो इसको ऐसे भी सर्व कर सकते हैं क्योंकि इसकी स्टफिंग में मैंने यहाँ पे चीनी पहले से ही ऐड करी है। तो ये देखिए कितनी प्यारी गुजिया यहाँ पे बन के रेडी हो गई है। तो चलिए इसी तरह से हम सारी गुजिया और बना लेते हैं। तो ये देखिए दूसरी बार में भी मैंने इसी तरह से बनाया है। इसको मैं ज़्यादा डार्क फ्राई नहीं करूँगी, इसी लेवल पे हम इसको निकाल लेंगे। देख पा रहे हैं कितनी अच्छी गुजिया ये भी फ्राई हो चुकी है। तो चलिए इसको भी हम निकाल लेते हैं। और एकदम आसान सी रेसिपी है, लेकिन ये क्या बनाने में थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लेती है, लेकिन ये जब बनती है तो काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस होती है। ये देखिए इस तरह से हम बना के इसको सारी को निकाल लेंगे। निकालने के बाद अब हम इसको डायरेक्ट चाशनी में डाल देंगे। तो चलिए मैं इन सारी गुजियाओं को निकाल के और चाशनी में इसको ऐड कर दूँगी। ये देखिए बिल्कुल कितनी शानदार तरह से बन के यहाँ पे रेडी हुई है। इस तरह से मैं इसको वह सारी को निकाल लूँगी। तो चलिए अब हम इसमें ये देखिए कितनी अच्छी गुजिया रेडी हो गई है। इस तरह से ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा ये गुजिया पसंद आएगी। तो ये देखिए चाशनी बिल्कुल चिपचिपी सी चाशनी मैंने बनाई है। ज़्यादा इसको मैंने एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनाई है। चाशनी को मैंने धीमे गैस पे रख दिया था। ये दस से बारह मिनट लिए चाशनी बनने में भी और ये काफ़ी अच्छी चाशनी बन के रेडी हो गई है। तो मैंने सारी गुजिया चाशनी में ऐड कर दी है और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। अब मिलाएंगे हम इसको चार से पाँच मिनट के लिए ताकि अच्छे से इसकी चाशनी अच्छे से गुजिया के अंदर अब्जॉर्ब हो जाए, अच्छे से गुजिया इस चाशनी को पी ले। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे। ज़्यादा देर नहीं रखना है हमें, चार से पाँच मिनट इसको इसी चाशनी में इस तरह से मिलाते हुए रख लेना है ताकि सारी गुजिया अच्छे से अच्छे से मीठी हो जाए। और ये देखिए कितनी शानदार तरीके से हमारी गुजिया बन के रेडी हो गई है। चार से पाँच मिनट मैंने इसको चाशनी के अंदर ही रखा है और एकदम मार्केट वाली गुजिया बन के यहाँ पे रेडी हो गई है। तो अब मैं चाशनी से इनको बाहर निकाल लूँगी। ये जो बची हुई चाशनी है इसको हम किसी और यूज़ में ले लेंगे, वो यूज़ मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। तो ये देखिए इस तरह से सारी गुजिया निकाल के तो चले करते हैं इनको सर्व। तो ये देखिए मैंने गुजिया यहाँ पे बना के रेडी कर ली है, लग रही है बिल्कुल मार्केट जैसी।
एकदम वही वाला टेस्ट है इनका, एकदम शानदार तरीके से ये बन के रेडी हुई है। इसी के ऊपर मैंने थोड़े थोड़े से पिस्ते और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे केसर की कतरे रख दी है। इससे क्या होगा, इसका टेस्ट दुगना हो जाता है। इस तरह से ये देखिए कितनी सारी, कितनी लजीज यहाँ पे गुजिया बन के रेडी हो गई है। गाइस ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम सॉफ्ट गुजिया, एकदम सॉफ्ट तरीके से बन के यहाँ पे रेडी हुई है, देख पा रहे होंगे। और जो मैंने तोड़ी है वो मेरे बच्चों ने खा ली, कितनी सॉफ्ट यहाँ पे गुजिया बन के रेडी हुई। स्टफिंग आप देख सकते हो कितनी अच्छी बन के तैयार हुई है। इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आनी है, आने वाली है गुजिया की Recipe. और मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट्स ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे यूट्यूब चैनल को ऐसी ही अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much और इन्जॉय कीजिए होली Special गुजिया। होली के त्यौहार पे कुछ बने ना बने, लेकिन दिल्ली जैसे शहरों में गुजिया ज़रूर बनती है, उसी से ही पता चलता है होली का। Thank you.